जाहिंद ने लो गाईज सुवगत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल गियांदे होस्ट में और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ उतर परदेश यानके यूपी आई टी आई एडमिसन ओनलाइन फोर्म दोजारते इसके बारे में कि कैसे आपको ये प्र फीस जमा नहीं हो पा रही है फीस जमा करने के बाद हम प्रिंट नहीं ले पा रहे हैं ये आपको आंसर करने की कोशिस इस वीडियो के अंदर की जाएगी इसके अलावा जो भी आपके डाउट है इस वीडियो के अंदर किलियर किया जाएंगे इसलिए आप वीडियो को दे लिंक से जैसे यहां पर लिंक ओपन करेंगे आपके सामने इसकी जानकारी आजाएगी जहां पर आपको इसकी जो मेन इन्फोमेशन है वो जानने को मिलेगी कि कौन कौन से ट्रेड आपके निकाले गए है यह से भी जानकारी चेक करने के बाद में आप यहां पर आएंगे और आपको यहाँ पर आने के बाद में apply online link इसके उपर click करना है इसके उपर click करने के बाद में आपके सामने ये website आ जाएगी अब मैं आपको आगे की जानकारी देने से पहले कहना चाहूंगा कि अगर आपको website से जुड़ी होई कोई problem है यानि कि कोई technical error आपके सामने आ रहा है तो यहाँ पर जो website के उपर टकने की help line है आप इन number के उपर call करके उनको जानकारी दे सकते हैं कि सर ये वाली problem है जो कि मुझे normal नहीं लग रही है ये website की problem लगती है तो आप इसके बारे में जानकारी दे सकते हैं अभी बात करते है apply करने के तो आपको कैसे apply करना है तो apply करने के लिए guys आप यहाँ पर online आविदन करें इसके उपर click करेंगे इसके उपर click करने के बाद यहाँ पर इस तरह से आएगा अब आपको यहाँ पर okay कर देना है इसके बाद यहाँ पर आप आपका father name एंटर करेंगे English के अंदर फिर आपको यहाँ पर आपके पिता का नाम हिंदी के अंदर लिखना है then guys सेम तरीके से आप अपनी माता जी का नाम English के अंदर लिखेंगे और आपकी माता का नाम हिंदी में यहाँ पर लिख देंगे फिर जो भी आपकी डेट बरते हों आप यहाँ पर select कर लेंगे तो आप यहाँ पर आपकी DOB select कर लेंगे फिर category आपकी कौन सी है General OBC, SC, ST जो भी है वो यहाँ आप यहाँ पर select कर लीजेगा कोई भी category select करने पर कोई अतरीक option नहीं आता तो यहाँ पर जो भी आपकी category है basically वो आप select करेंगे फिर आप यहाँ पर आपका mobile number enter करेंगे इन सभी जानकरी को चेक करेंगे जो कि अभी आपने यहाँ पर भरी है and send OTP पर click करेंगे अब guys आपके number पर एक OTP send किया गया है वो OTP आप यहाँ पर डालेंगे और डालने के बाद verify and proceed इसके उपर click करेंगे इसके उपर click करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा interface आजाएगा जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते है अब आपसे पोचाएगी किया आपको किस पर apply करना है government ITI के लिए या फिर private या इसके अलावा राज के और नीजियानी के दोनों के लिए तो आप दोनों को भी preference दे सकते हैं तो अगर आपको दोनों पर apply करना है तो आप तीसरे वाले option पर टिक करेंगे अगर आपको सिर्फ एक पर ही apply करना है तो आप पहले वाले के उपर टिक करेंगे इसके बाद आप यहाँ पर submit के उपर क्लिक कीजे submit पर क्लिक करने के बाद कुछ जानकारिया आपकी यहाँ पर दिये भरे जो कि मैंने आपको पहले ही बताया था अब अगर आपकी साधी हो चुकिया तो आप यहाँ पर आपके पती या फिर पतनी का नाम एंटर करेंगे फॉर पॉइंट में नहीं तो आप खाली छोड़ देंगे जेंडर आपका क्या मेल फिमेल है ट्रांसजेंडर जो भी है वो आप सेलक्ट कर लीजे डियो भी आपकी यहाँ पर दी गई है इसके बाद है आपकी सब काटिगरी तो अगर आपकी इन मेंसे फिजिकल एंडिकाप वर्ड्स और मिलिटरी परसन अगर है कोई इन मेंसे काटिगरी तो सेलक्ट कर लीजे नहीं तो आप सेलक्ट के उपर ही रने देंगे यह सेलक्ट करने के बाद में आप यहाँ पर आधार नमबर एंटर करेंगे फिर आपका नमबर यहाँ पर दिया गया इसके बाद में आपकी जो भी इमेल आइडिया है वो आपको 13 पॉइंट में एंटर करनी है यह एंटर करनी अनिवार यह है डोमर साइलियन के निवास प्रमान पतर तो आप सेलक्ट के उपर क्लिक करके बताईए कि आप उत्तर प्रदेश के निवास है या फिर किसी अन्य प्रदेश के तो मैं यूपी से हो मैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश सेलक्ट कर लेता हूँ फिर आपकी होम डिश्टिक कौन सी ह यहां पर selective करने हैं अब आता है address तो आपका permanent address है वो přोरा address आप यहां पर इस वाले point में लिखेंगे और इसके बाद में जो आपकी state है यहां पर आप check कर लेंगे जैसे कि जो भी आपकी state है वाप select कर लिजिए यह select करने के बाद में यहां पर guys image के उपर टिक कर देंगे अगर अलग है तो अंटिक करके अलग से अपना present address इस तरफ भर दीजेगा फिर guys आप यहाँ पर देखेंगे permanent phone number अब आपको आपका जो permanent phone number है वो आपका enter करना है और अगर आपका कोई अलग से correspondence present address का phone number है वो भी आप यहाँ पर डाल सकते है नहीं तो आप यहाँ पर नीचे save and go to next step इसके उपर किलिक करेंगे अब guys आपके सामने step 2 आ चुका है यहाँ पर आपको जानकारी थोड़ा अच्छे से समझनी है यहाँ पर है 19 point qualifying educational qualification तो आपने क्या qualification की है आपने simply ली आठ्वी किया तो आप आठ्वी के उपर टिक करेंगे अगर आपने आठ्वी दस्वी दोनों की है साथ ही यहाँ पर है दस्वी उत्रीन विज्यान एवं गणित 20-200 के साथ में यान्य कि जो आपकी 10 है वह आपने विज्ञान और गणित विशे के साथ में किया तो आप इसके उपर भी टिक कर देंगे फिर आपके सामने फूर्थ ओप्सन की दस्वी उत्रीन 10 प्लस टू एवस्ता के अंतरगत विज्यान एउम गणित विशो के साथ तथा अलग अलग नियूंतम 40 परतिसत अंकों के साथ में जो आपके दस्वी है वो 10 प्लस टू जो सिस्टम होता है उसके अंतरगत आपने पास किये साथ ही जो आपके सब्जेक्ट ते दस्वी के अंदर उन में आपके परतिक सब्जेक्ट में 40 परसंटेज है 40 परसंटेज अगर है तो आप यहाँ पर इसके उपर बिटिक कर देंगे इसी परकार से अगर आपने आपकी दस्वी की है 10 प्लस 2 एवस्था के अनुसार और आपके पास दस्वी के अंदर भोतिक विग्जान रसायन विग्जान एवम गणित विसो के साथ में आपने यह की थी तो आप यहाँ पर भी टिक कर देंगे इसी परकार से यहाँ पर आपकी जो आपकी दस्वी वह आपने की है साथ ही आप यहाँ पर जो आपकी सारी दक्सता हो चाहिए यान कि आपकी हाइट 165 सेंटिमेटर है वो जन 52 किलोग्राम से पलस है चेस्ट आपकी 81 है बिना फुलाई और फुलाकर के 85 सेंटिमेटर है तो था है MBBS योग गयता धारक चिकित्सक दुवारा विसेश विसेविसेख हेतु परदत चिकित्सा सवास्ते परमान पत्र अगर आपके पास है तो आप इसके उपर भी टिक कर देंगे इन में से जो भी चीज आपके उपर लागू हो रही है उनके उपर टिक कर दीजेगा अब यहाँ पर गैज नीचे आईए यहाँ पर आते जूनर है स्कूल यहाँ कि आपकी 8 वी तो आपको यहाँ पर बोर्ड के अंदर बेसिकली आपके स्कूल का नाम देना है इसके बाद में रोल लंबर तो जो भी आपका 8 वी का रोल लंबर तो आप यहाँ पर डाल दीजिए किस साल के अंदर आपने आपकी 8 वी पास की थी वो आप यहाँ पर year के अंदर आ करके select कर लीजे जो भी आपने 8 वी की थी वो आपको यहाँ पर select करनी होगी इसके बाद में subject क्या थे आप एक एक करके सभी subject के नाम यहाँ पर लिखेंगे जो भी आपके पास 8W के अंदर थे तो सभी subject के नाम आप यहाँ पर लिख दीजेगा and guys यहाँ पर आते maximum marks तो maximum marks कितने थे वो आपको यहाँ पर डालने आपके पास क्या क्या थे उन सभी subject के नाम एक एक करके आपको यहाँ पर लिखने है maximum marks क्या थे वो आप यहाँ पर डाल दीजे और उसमें से जो नंबर आपको आई थे वो आप यहाँ पर 10 marks के अंदर एंटर करेंगे percentage आपके यहाँ पर calculate कर लिजाएगी अब आते 20 पॉइंट नेम उफ प्रिवियस आई टाई पिछला आई टाई की है तो आप यहाँ पर प्रिवियस आई टाई का नाम दे सकते हैं नेम उफ प्रिवियस आई टाई ट्रेड तो आपने जो आई ट आपके पास प्रवान पत्र है तो आप इसके उपर टिक करें राजगी अगर आप ऐसे के अटेड़े तो आपको ऐसे चोड़ देना है अब आपको यहाँ पर फोटो एंट साइन अप्लोड करना है फोटो का साइज आपका 50 अप्लोड मैक्सिमम 50 के बिसे कम रहना चाहिए और जो सिगनेचर इसका साइज भी सेम ही रखा है तो आप क्या करेंगे आप यहाँ पर अप्लोड के उपर क्लिक कीजे फिर जहां पर भी आपकी फोटो फाइल है वो आपको सेलेक्ट करनी है और फिर यहां से उपन कर लेनी है तो आपकी फाइल इस तरह से आजाएगी आपका सिगनेचर भी आ जाएगा अब आपको सेव एंड गो टू नेक्ट स्टैप इसके उपर क्लिक करना है अब गाईज मैं आपको बताना चाहूंगा स्री किशन पब्लिसर प्राइवेट लिमिटेड यानि के सके बुक्स की मैथमेटिक्स बुक के बारे में और जो सके यह इंडिया का one of biggest book publication house है और इसी की mathematics की यह बुक है तो परिविशन करने के लिए यह बुक आपके लिए सबसे बहतर है इसमें आपको काफी कुछ देखने को मिलेगा अगर इस बुक की मुख्यों से इस्ताई के बारे में बात करें तो इसमें आपको 3300 plus question का संग्रे सोटकट के नियम के साथ उससे संबंदित पूर प्रिक्समें पूछे के परसनों का हल भी आपको मिलेगा सभी परसनों का सोटकट विधी के साथ हल किया गया है इस बुक का इस्तावाल आप लोग सभी जो competitive exam है उसके लिए कर सकते हैं यहाँ पर आपके सभी topics जैसे की arithmetic, algebra, geometry geometry, trigonometry यह सबी सामिल किये गए हैं तो इस book को buy करने का link आपको वीडियो के description में दिया है अगर आप मेरी recommendation भी चाहते है mathematics की book के लिए तो यह best book है आप इसको जाए और वीडियो को दिये गए discussion link से purchase कर लीजिए अब आपके सामने यहाँ पर step 3 आचुका है step 3 में आप यहाँ पर 23 point देखेंगे आविदित course group chain करे गुरूप का chain अनिवारिया है गुरूप A या फिर गुरूप B तो अगर आप चाहिए तो आप दोनों को select कर सकते हैं इसमें यहाँ पर कुछ points दिये करे हैं अनिवारिय एक से अधिक इस्थानियारकल कर सकते हैं जिसे कि यहाँ पर ग्रहई विकास्कहंड तहसील या फिर जनपद या फिर ग्रहई पर देश तो जो भी है वह आप यहां पर इसके उपर टिक करके select कर लीजिए और अनिवारिय के आपको एक जो है वह आ चुकी है तो जिसको आपको परिफेंस देनी है अब आपको इसके उपर टिक करना है तो मैंने गर्यापर देश किया पहले नमबर पर सारणपूरे में तो इसको टिक कर लेता हूँ फिर चुने के उपर किलिक करता हूँ तो आपकी यहाँ पर इस तरह से आजाएगी फिर आप यहाँ पर इसके उपर टिक करके इस तरह से उसको परिफेंस दे देंगे तो मैंने यहाँ पर पहले इसको preference दिया फिर मैं यहाँ पर electricity इसके उपर टिक करता हूँ तो यहाँ पर देखेंगे कि ओई वो यहाँ पर आज चुकी है चैनित वेवसाइज सुची के अंदर अब अगर आपको किसी दूसरी जगह को भी देना है जिसकि मैं यहाँ पर मुझफण नगर है तो मैं चलिए इसके उपर भी टिक कर देता हूँ इसके उपर टिक करने के बाद में आप यहाँ पर चुने के उपर किलिक कीजिए और फिर यहाँ पर वो इस तरह आजाएगी फिर आप इसके उपर टिक करके इसको यहाँ पर जो आपने सूची सेलेक्ट किया है उसके अंदर ये जानकारी आ जाएगी जिसे कि यहाँ पर मुझे अफ़र नगर में मैं मुझे इस वाली जो इंस्ट्टूट है इसको परिफेंस देनी मैं इसके उपर टिक करता हूँ फिर चूने के ऊपर click करता हूँ तो यहाँ पर वो आजाएगी, आप यहाँ पर इसके उपर टिक कीजिए, इसके उपर टिक करने के बाद में वो यहाँ पर नीचे आपको देखने को मिल जाएगी, तो इस तरह से आपको preferences देनी है, आपकी choice के according, जहाँ जहाँ भी जिस institute को आ preference देना चाहते है उसके लिए अब 유 kids आप यहां पर नीचे आए और नीचे आने के बाद में आपका यहां पर जो group भी है अभी आपने जो preference दिए आपको आपने group ya के लिए दी यहां पर एक group b to group b में आपको किसे क्या preference देनी है वो आप यहांपर select merits चलिए पहली preference में इसको देता हूं फिर चूुन्पे के वपर click करता हूं इसके वपर click करने के बाद इसमें जो सभी trade available है वो trade में से आप किसको preference दे रहे है वो आप यहाँपर select कर लीजे यह select करने के बाद में याँ पर वो आ जाएगा इसी परकार से आप दोसरी किसी city के अंदर किसको preference दे रहे है यानके किसको select कर रहे है आपकी choice के according वो आप select कर लीज़े तो जली मैं government ITS को select करता हूँ फिर चूने के उपर click करता हूँ इसके उपर click करने के बाद में याँ पर वो आ जाएगा फिर आप यहाँ पर इसके उपर टिक करके जो इसके trade है वो आप यहां से देख सकते हैं और वो यहाँ पर basically आपकी preference के रूप में add हो जाएगी तो इस तरह से add करने के बाद में आप नीचे आएगे और अब आप यहाँ पर next के उपर click करेंगे next के उपर click करने के बाद में आप के बाद में यहाँ पर आपके सामने payment की जानकारी आजाएगी आपको यहाँ पर पहले ही यह बोला कि online सुल्क भुगतान करने है तो निम दो payment gateway उपलब दे किसी भी एक payment gateway का चेयन करें और एवं भुगतान करने है तो आगे बढ़ें आगे बढ़ने के पस्चात किसी भी बुगतान रसीद का प्रिंट आउट लेने में असमर्थ है तो आग करपिया बुगतान के समय से 24 गंटे तक परतिक्सा करें तथा प्रिंट आउट लेने हैं तो पुन्य परियास करें यानकि फीस अगर कट जाती है और आपकी अपडेट नहीं होती है आपको यहाँ पर प अप्लिकेशन फीस जमा कर देंगे और और यहाँ पर जैसे आपकी फीस सक्सेस्फुल हो जाएगी आपको इसी के उपर एड़ाट के जाएगा जहां से आपने फॉर्म करना स्टार्ट किया था और आप अपने फॉर्म का फॉइनल प्रिंट आउट ले पाएंगे बट अवेधन पत्र को पून करें इसके उपर क्लिक करके यहाँ पर अपना मोबाइल लंबर डेट उपर तो आपकी कर्डिगरिय हो सेलेक्ट करके यह कैप्चा को डाल करके लोगिन करके देख सकते हैं आपका स्ट्रस कि आपकी फीस अपडेट हुई है या फिन नहीं हुई है अगर अपडेट है तो आप यहाँ पर उसकी जानकारी चेक करेंगे और अगर आप अपना प्रिंट नहीं ले पाए है फीस जमा करने के बाद में तो आप अवेधन पत्र को प्रिंट करें इसके उपर क्लिक करके अपना मोबाइल लंबर जो कि अभी आपने रजिस्टर किय आप की डिट बर्त और यह काप्चे को डाल करके लोग इन करके अपने फोर्म का फाइनल प्रिंट आउट ले पाएंगे तो इस तरह से आप गाईज अगर आपका फार्म अधुरा है उसको पूरा कर सकते है तो इस तरह से आप इस फोर्म को कम्प्लीट भर पाएंगे I hope य जानकर यह आपको पसंद आयू होगी तो थैंक्स पॉर वाचिंग जय हिंद